साथियों, एक राष्ट के रूप में, आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं, इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है, एक संदेश लेकर आई है, एक अउसर लेकर आई है, मैं कुदाहरन के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूँ, जब कोरोना संकर शुरू हुआ, तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी, N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था, आज स्थिती ये हैं, कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं, ये हम इसलिए कर पाएं, क्योंकि भारत ने आपदा को अउसर में बदल दिया, आपदा को अउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उत्नी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है, साथियों, आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के माइने पूरी तरह बदल गए हैं, ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है, अर्थ केंद्रित वैश्वी करण, बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है, विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन, आशा की किरण नजर आता है, भारत की संस्कृति, भारत के संस्कार, उस आत्मंदिर्भरता की बात करते हैं, जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कम्प है, विश्व एक परिवार, भारत जब आत्मंदिर्भरता की बात करता है, तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्वी को मा मांती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है, भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है, भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है, जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभियानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप, भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारतिय गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोड देश वाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब अच्छा